नमस्कार। संविधान का आदर्श अगर आपको खोजना हो, झांकना हो संविधान के भीतर, तो मौजूदा परिस्थिति के हिसाब से मैं कहूँगा मानव प्रतिष्ठा। यानी संविधान को अगर आदर्शमय बनाना है तो दौर के हिसाब से, बदली सोच के हिसाब से उसे मानव प्रतिष्ठा के अंतर्गत देखा जा सकता है। आर्टिकल 21 यही है मानव प्रतिष्ठा का वर्तमान स्वरूप, जहां प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण आर्टिकल 21 यानी संविधान के भाग तीन के आर्टिकल 21 में इसकी चर्चा है। Protection of life and personal liberty, जहां पर पशुगत की बात नहीं बल्कि मानवीय जीवन की बात कही गई है, और मानवीय जीवन की ही बात नहीं कही गई है बल्कि गरिमा में जीवन की बात कही, यानी सांस चलती रहे ऐसी ही जिंदगी की बात नहीं है बल्कि गरिमामय जिंदगी की बात आर्टिकल 21 करता है। यानी कि कहने का तात्पर्य कि आज के दौर के हिसाब से, आज के पेंडेमिक के हिसाब से, आज के बढ़े हुए कोरोना के हिसाब से प्राण वायु की जहां ज़रूरत हो, जहां जीवन खतरे में हो, जहां अनेक तरीके की समस्याएं हों, उसके बीच में क्या प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण को थोड़ा सा क्या कोई और उम्मीद जगाई जा सकती है, कैसे उनको सुरक्षित रखा जा सकता है। वैसे तो राइट टू फूड है, राइट टू हेल्थ है, चिकित्सा का अधिकार है, शुद्ध हवा पानी लेने का अधिकार है, शिक्षा का अधिकार है, तमाम चीज़ आर्टिकल 21 में ही मिलता है और यह व्यक्तियों पर लागू होता है। व्यक्तियों का मतलब होता है कि संविधान में जब किसी अनुच्छेद में व्यक्ति शब्द का प्रयोग कर दिया जाता है तो इसका तात्पर्य हुआ कि इसमें नागरिक भी हो सकते हैं, विदेशी भी हो सकते हैं। फंडामेंटल राइट के भाग तीन के अंतर्गत देखेंगे तो चौदह है, बीस है, इक्कीस है, इक्कीस है, बाईस है, तेईस, चौबीस, पच्चीस, अट्ठाईस, ये सब में व्यक्ति शब्द का प्रयोग है। यानी कि प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का जो संरक्षण है आर्टिकल 21 वह व्यक्तियों पर लागू, यानी कोई विदेशी भी यहाँ बीमार है तो उसको भी इलाज मिलेगा। लेकिन एक सवाल यह है कि जैसे कि अगर हम नैसर्गिक न्याय के सिद्धांत पर चलें, जहां पर हम फेयर, जस्ट और रीजनेबल एस्पेक्ट की बात करें, युक्ति युक्त की बात करें, तो आज की परिस्थिति में क्या यहाँ पर देखें कि Right to Life एक प्रकार से थोड़े खतरे में नहीं है। खतरे में इसलिए नहीं कि कोरोना है, खतरे में इसलिए कि उसका इलाज इसलिए भी नहीं मिल पा रहा होगा, हो सकता है कि पैसे नहीं है गैस सिलेंडर, ऑक्सीजन सिलेंडर के लिए, पैसे नहीं है दवाई के लिए, पैसे नहीं है बड़े चिकित्सालय में इलाज के लिए। कहने का मतलब है कि यहाँ पर जिस देश में जिस देश में अभी हर पांचवा व्यक्ति गरीबी रेखा के नीचे हो और साल भर से काम धंधे भी काफ़ी पीछे जा चुके हों, ऐसी परिस्थितियों में लाख, दो लाख, चार लाख, तीन लाख जैसी जिसकी बीमारी इलाज के लिए कोरोना से पीड़ित लोगों की बात कर रहा हूं, क्या संभव हो सक रहा है? वैसे भी ये बीमारी कोई एक व्यक्ति को तो हो नहीं रही है। कहीं कहीं आपने सुने होंगे फैमिली में सात आठ लोग हैं, सात आठ लोगों की बीमारी हुई। कभी आपने सुना होगा कि एक को अभी शमशान घाट लेके गए थे, लौट के आए तो दूसरे की भी मृत्यु हो गई है। हो सकता है इनमें कई ऐसे हों जिनको इलाज अगर मिलता तो वो बच सकते थे और इलाज हो सकता है इसलिए नहीं कि हमारे पास समस्याएँ ज़्यादा हैं, बल्कि इसलिए कि उसके पास पैसा नहीं है, उसका रिसोर्स इतना स्ट्रांग नहीं है। तो क्या हम उसके Right to Life को सेव करने के लिए फ्री इलाज का कोई प्रोविज़न ला सकते हैं? अगर हम फ्री इलाज ला देते, सरकार, देखिए सरकार क्या करती है, सरकार जीएसटी से साढ़े तेरह लाख करोड़ रुपए साल भर में वसूलती है। पिछले दिसंबर से देखे होंगे एक लाख, यानी एक जुलाई 2017 से लेकर इतना कलेक्शन नहीं हुआ जितना दिसंबर से होने लगा। सवा लाख करोड़ रुपए तक हर महीने कलेक्शन होने लगा। आठ करोड़ लोग इस देश में इनकम टैक्स फाइल करते हैं। ये बात और है कि चार करोड़ ही टैक्स देते हैं, बाकी का सौ रुपये से कम ही बनता है तो लेते देते नहीं है। तो करीब करीब बारह साढ़े बारह लाख इनकम टैक्स आता है, यानी करीब आप समझें कि पच्चीस छब्बीस लाख रुपए तो इसी तरीके से पैसे करोड़ में आते हैं, छब्बीस लाख करोड़ की बात कर रहे हैं। अगर उसमें से वैक्सीन को फ्री लगा देना, चिकित्सा को, कोरोना, केवल कोरोना की मैं बात कर रहा हूं, कोरोना में फ्री इलाज कर देना और आर्टिकल 21 में जो प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण देश के नागरिक या व्यक्ति को मिला हुआ है, क्या उसको हम एक उपाय के तौर पे संभाल सकते हैं? मेरा ये क्वेश्चन है, ये सरकार को करना है और जो भी तरीका है फाइनेंशियल ग्राउंड पे उसको सोचना है। लेकिन यह मन में एक सवाल तो उठता ही है, क्या क्या गरीब, क्योंकि इसमें एक व्यक्ति बीमार नहीं, उसका पूरी फैमिली बीमार है और पूरी फैमिली में अगर दो तीन लोग सीरियस होते हैं, जैसे कि कहा भी जाता है कि साहब देखिए दस परसेंट ही सीरियस केसेस होते हैं जो हॉस्पिटल के लिए होते हैं। आप जरा सोचें कि पौने तीन करोड़ लोग इस देश में कोरोना से पीड़ित हो चुके हैं। दस फीसद का मतलब करीब सत्ताईस लाख लोगों को तो हॉस्पिटल की ज़रूरत है। क्या सत्ताईस सभी लाख लोग क्या हॉस्पिटल का पे कर सकते हैं? हो सकता है ऐसा ना कर सके। तो ऐसे में सरकार का क्या है? वैसे तो कहने के लिए आयुष्मान भारत भी है, लेकिन अगर उसका देखेंगे तो उसके तहत जो भी हो रहा है, बीस हज़ार हॉस्पिटल्स में चार लाख लोगों का इलाज, ऐसा कुछ डेटा उसका भी है, लेकिन ये डेटा कम है क्योंकि पच्चीस सत्ताईस लाख के बीच के दरमियान ये काफ़ी फ्लक्चुएट करता है। सभी अमीर गरीब सबको ये बीमारी है, लेकिन कुछ लोग अपने इनकम से, अपनी कमाई से इलाज कर ले रहे होंगे, कुछ नहीं कर पा रहे हैं। तो आर्टिकल 21 का सहारा लेकर के अगर सरकार उनको अधिकार दे देती, क्योंकि वही लोग कहते हैं ना कि अगर दो भाई हों, एक कम कमाता हो एक ज़्यादा कमाता हो, कम कमाने वाला बीमार हो गया, ज़्यादा कमाने वाला उसका इलाज कर दे, तो कम अगर वो स्वस्थ होता है कल ज़्यादा कमाएगा, आपको वापस ना करे, लेकिन शादी में ब्याह में किसी में लाख दो लाख रुपए आपको खर्च कर देगा, तो उसका जिंदा रहेगा तभी तो खर्च करेगा ना। तो पहले ज़िंदगी बचेगी फिर, तो अगर वो जिंदा रहेगा जीएसटी देगा, जिंदा रहेगा इनकम टैक्स देगा, तो प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता बहुत ज़रूरी है इस समय की दृष्टि से। ये मेरा एक आकलन प्राकलन है, मानना समझना सरकार को, शासन प्रशासन को है।